Chapter 11 THREE DIMENSIONAL GEOMETRY CBSE 2018 के क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। देखो ये 2018 में सेट 1 का पेपर है, तो क्वेश्चन हम थ्री डी के डिस्कस करेंगे। आपका ये जो चैप्टर 11 है ये 10 मार्क्स का पूछा गया था आपको, तो हम आपको दिखाते हैं कौन से क्वेश्चन आए थे। सबसे पहले देखो, ये देखो एक ये क्वेश्चन आया था, इसमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना था, दो लाइंस के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना था। तो ये तो NCERT जैसा क्वेश्चन ही है, ये तो 4 मार्क्स का आया था। और 6 मार्क्स का क्वेश्चन एक ये पूछा गया था। ये आपकी मिसलेनियस में क्वेश्चन है, मिसलेनियस का क्वेश्चन नंबर 18 है, ठीक है। ये हो गया सेट 1। और फिर सेट 2 में भी यही सेम क्वेश्चन थे। ये देखो ये सेट 2 है, सेट 2 में भी बिल्कुल सेम क्वेश्चन पूछे गए थे, ये भी देख लो एक बार। ये देखो 4 मार्क्स का यही सेम क्वेश्चन आया था, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना था। और 6 मार्क्स का क्वेश्चन वही सेम जो अभी आपने देखा, ये देखो डिस्टेंस निकालना था, ये भी डिस्कस कर लेते हैं, पहले देख लो कौन से आए थे। और फिर नेक्स्ट सेट जो दिख रहा है आपको सेट 3 है, इसमें भी यही सेम क्वेश्चन थे, ये भी आप देख सकते हो। सेट 3 का 4 मार्क्स का क्वेश्चन था। ये ना आने वाले टाइम में ना हम सारे पेपर सॉल्व पूरे सॉल्व करके डालेंगे, पहले इतना देख लो, पहले CHAPTER WISE कर लेते हैं ना, फिर पूरे पेपर्स को सॉल्व करके वीडियो अपलोड करेंगे। इसमें भी देखो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का क्वेश्चन पूछा गया था। और 6 मार्क्स का क्वेश्चन, 6 मार्क्स का क्वेश्चन देखो क्या आया था, यही सेम था, ये देखो सेम क्वेश्चन यही था, डिस्टेंस ऑफ द पॉइंट निकालना था। तो अब इसको डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन देखो क्या था, तीनों सेट में था, find the shortest distance between the lines. दो लाइंस है, उन दोनों के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना है। तो देखो ये वेक्टर फॉर्म है, तो वेक्टर फॉर्म वाला फॉर्मूला यूज करेंगे हम। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या फॉर्मूला होता है इसका, A two vector minus A one vector dot B one cross B two vector upon magnitude B one cross B two, है ना, यही होता है ना फॉर्मूला। अब देखो ये होता है ए वन वेक्टर, ये होता है बी वन वेक्टर, ये होता है ए टू वेक्टर और ये होता है बी टू वेक्टर। अगर आपको लिखना है तो लिख लो। ए वन वेक्टर है four I minus J, B one vector है I plus two J minus three K, और ये है हमारा A two vector I minus J plus two K, और ये है हमारा B two vector two I plus four J minus five K. अब सबसे पहले हमें देखो क्या चाहिए, A two minus A one, यहाँ पे भी मॉड रख लो क्योंकि डिस्टेंस है ना, तो डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। A two minus A one, A two को ए वन से माइनस करो, ये ए टू ये ए वन दोनों को माइनस करो, आई माइनस फोर आई कितना बनेगा, three I, minus J plus J कितना हो गया, जीरो जे, टू के और यहाँ पे के है ही नहीं तो सिंपल टू के आ जाएगा। अब नेक्स्ट हम निकालेंगे B one cross B two. इसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे डिटर्मिनेंट बनाना है, यहाँ लिखना है I cap J cap K cap, और यहाँ पे बी वन के कोफिशिएंट लिखने हैं। जैसे इसका कोफिशिएंट देखो क्या, वन टू माइनस थ्री, यहाँ लिख दो। फिर बी टू के, बी टू के देखो क्या, टू फोर माइनस फाइव। अब इसको एक्सपैंड कर दो, प्लस माइनस प्लस, ये बनेगा आई कैप, ये कॉलम और ये रो यहाँ से छोड़ दो, ये बनेगा माइनस टेन और बीच में माइनस, ये बनेगा, इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे, ये बनेगा माइनस ट्वेल्व और यहाँ माइनस पहले का है तो plus twelve, minus J cap, ये कॉलम और ये रो छोड़ दो, ये बनेगा माइनस फाइव, बीच में माइनस होता है तो प्लस सिक्स हो जाएगा, minus five plus six plus K cap, ये बनेगा फोर माइनस फोर, तो ये बन गया हमारा टू आई माइनस जे और ये बनेगा ज़ीरो के। ठीक है, इसको लिखते ही नहीं है, इसको ऐसे ही रहने दो, या लिखना है तो लिख दो फिर भी। अब हमें चाहिए B one cross B two का मैग्नीट्यूड, तो देखो कैसे निकालेंगे। आपने क्या करना है, इसका स्क्वायर करना है, टू का स्क्वायर, इसका कोफिशिएंट है माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर और ज़ीरो का स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर, माइनस वन का स्क्वायर वन, तो फोर प्लस वन हो गया फाइव, रूट फाइव। अब हम शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का फॉर्मूला लगाते हैं। सबसे पहले देखो क्या है, A two minus A one, A two minus A one की वैल्यू ये दिया minus three I plus zero J plus two K cap.
Dot B one cross B two, B one cross B two की value two I minus J या वन जे भी लिख सकते हो और जीरो के कैप, अपॉन में लिख दो रूट फाइव। अब इनका डॉट प्रोडक्ट कर लो, I dot I one होता है तो माइनस थ्री टू ज़ा माइनस सिक्स, ज़ीरो ये ज़ीरो हो जाएगा और ये भी ज़ीरो हो जाएगा, टू इंटू ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। तो आंसर इसका देखो माइनस सिक्स आ रहा है, लेकिन डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होता है ना, तो हम इसको six by root five unit कर देंगे। अब आपकी मर्जी, आप रैशनलाइज भी कर सकते हो, नहीं भी करोगे तो भी चलेगा। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करेंगे सिक्स मार्क्स वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी NCERT का क्वेश्चन था, ये मिस चैप्टर इलेवन का MISCELLANEOUS EX का, MISCELLANEOUS EX का क्वेश्चन नंबर एटीन है, चैप्टर इलेवन का। आप देख सकते हो सेम क्वेश्चन है बिल्कुल। क्वेश्चन देखो क्या पूछा गया था, सिक्स मार्क्स का था, तीनों सेट में था। Find the distance of the point this from the point of intersection of the line this and the plane this. मतलब हमें क्या करना है, ये हमारे पास एक पॉइंट है minus five minus five minus one minus five minus ten. हमें क्या करना है, हमें इंटर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना है। क्या करना है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना है लाइन और प्लेन के बीच में। क्या करना है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना है लाइन और प्लेन के बीच में। जैसे ये देखो, ये मान लो आपके पास कोई प्लेन है और इस प्लेन की इक्वेशन यहां लिखो R dot I minus J plus K equal to five, और इस प्लेन के ऊपर एक लाइन है, ये मान लो एक लाइन है, इस लाइन की इक्वेशन है, इसका नाम एल रख लो, ये दी हुई है इसकी equation R equal to two I minus J plus two K cap plus lambda times three I plus four J plus two K cap. ठीक है, मान लो कि इनके बीच में जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वो ये है। ठीक है, ये पॉइंट ए रख लेते हैं और ये पॉइंट पी रख लेते हैं। तो हम यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, तो हमें ये एपी का डिस्टेंस फाइंड करना है। समझ आई मेरी बात? ये जो पी पॉइंट है, ये लाइन, ये लाइन है, ये लाइन और प्लेन के बीच में मान लो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, और इस पॉइंट से इस दोनों का क्या निकालना है, डिस्टेंस निकालना है। मतलब हमें एपी का डिस्टेंस निकालना है। ठीक है, तो सबसे पहले हमें ये पी पॉइंट फाइंड करना पड़ेगा। क्या फाइंड करना पड़ेगा, ये पी पॉइंट। देखो कैसे निकालेंगे। अब देखो ये हम, आप याद रखो ये इंटरसेक्शन किसके बीच में निकालने जा रहे हैं, लाइन और प्लेन के बीच में। ठीक है, पहले तो लाइन की इक्वेशन लिखो, plus two k cap plus lambda times three i plus four j plus two k cap. इस इक्वेशन को ले लो फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन लिखो r dot i minus j plus k cap equal to five. सबसे पहला काम करो, ये जो आर की वैल्यू है यहाँ पे रिप्लेस कर दो। ये आर की वैल्यू हम यहाँ डाल रहे हैं, ठीक है। तो आर की जगह हम ये पूरी इक्वेशन लिखेंगे, two i minus j plus two k cap plus lambda times three i plus four j plus two k cap. ठीक है, हमने क्या किया, आर की जगह ये पूरी वैल्यू लिख दी। अब dot i minus j plus k cap equal to five. अब आपने क्या करना है, नॉर्मल जैसे मल्टीप्लाई करते हैं ना वैसे करना है, इसको इसके साथ डॉट प्रोडक्ट करो, इसको इसके साथ, तो ये बनेगा two i minus j plus two k cap dot, ये लिखो i minus j plus k cap plus lambda times, इसको इसके साथ डॉट प्रोडक्ट करो, ये बनेगा थ्री आई, यहाँ स्पेस कम थी इसलिए थोड़ा नीचे लिख दिया इसको, three i plus four j plus two k cap dot ये आएगा minus j plus k equal to five. हमने क्या किया, इसका इसके साथ डॉट प्रोडक्ट किया और इसका इसके साथ डॉट प्रोडक्ट किया। I dot I one होता है तो पीछे बचेगा टू, जे डॉट जे वन होता है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा वन, के डॉट के वन होता है तो टू रह जाएगा। इसी तरह यहाँ पे I dot I one होता है थ्री बचेगा, जे डॉट जे वन होता है माइनस फोर बचेगा और के डॉट के वन होता है टू बचेगा। तो ये बनेगा कितना फाइव और ये बनेगा कितना फाइव में से फोर के प्लस लैम्डा, तो फाइव उधर जाएगा, फाइव माइनस फाइव, लैम्डा की वैल्यू कितनी आ जाएगी ज़ीरो। अब आपने क्या करना है, ये लैम्डा की वैल्यू आपने इस इक्वेशन में रिप्लेस करनी है फर्स्ट में। तो लैम्डा की वैल्यू हम किस में डालने जा रहे हैं, फर्स्ट में, ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो, तो क्या बनेगा r vector equal to two i minus j plus two k cap, lambda की जगह यहाँ जीरो डालना है, zero three i plus four j plus two k cap. अब अगला काम क्या करो, आप आर वेक्टर को ना देखो, ये जो आर वेक्टर होता है ना ये जनरल पॉइंट होता है, इसको हम ना ऐसा भी लिख सकते हैं, जनरल पॉइंट को x i plus y j plus z k.
तो हम यहाँ पे आर वेक्टर को लिख देते हैं X I plus Y J plus Z K cap. ये ज़ीरो हो जाएगा, ये ख़त्म, तो पीछे बचेगा टू आई, इसको ना ऐसे लिख दो माइनस वन जे और इसको टू के कैप। अब आपने क्या करना है, कंपेयर करने हैं कोफिशिएंट, आई का आई के साथ, जे का जे के साथ, के का के के साथ। तो देखो आई का आई के साथ करोगे तो एक्स हो जाएगा टू, फिर जे का जे के साथ करोगे तो वाई आ जाएगा माइनस वन, और के का के के साथ करेंगे तो जेड आ जाएगा टू। तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ गया हमारे पास, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ गया टू माइनस वन टू। तो मतलब हमें पी पॉइंट निकालना था, तो ये आ गया टू माइनस वन टू। अब देखो हमें निकालना है एपी का डिस्टेंस। एपी का डिस्टेंस निकालने के लिए हम क्या करेंगे, डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है। तो हम क्या यहाँ पे यूज करेंगे, डिस्टेंस फॉर्मूला। तो एपी का डिस्टेंस होता है डिस्टेंस एपी इक्वल टू, देखो डिस्टेंस फॉर्मूला हम यहाँ पे लिख देते हैं आपके लिए रफ में। डिस्टेंस फॉर्मूला होता है X two minus X one का whole square, Y two minus Y one का होल स्क्वायर और Z two minus Z one का होल स्क्वायर। ये है X one Y one Z one, X two Y two Z two. तो सबसे पहले क्या, X two minus X one, two minus करोगे तो ये प्लस वन हो जाएगा, टू प्लस वन का whole square. Y two minus Y one, minus one minus कर रहे हो तो प्लस हो जाएगा, माइनस वन प्लस फाइव का whole square, Z two minus Z one, two plus ten का होल स्क्वायर। तो ये कितना बनेगा, two plus one three, three का स्क्वायर नाइन, फाइव में से वन के फोर, फोर का square sixteen, two plus ten twelve, twelve का square one forty four, one forty four plus sixteen, one sixty plus nine, one sixty nine. तो ये बनेगा थर्टीन यूनिट्स। ये हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट।